कई साल पहले जबलपुर नाम के गाउं में गोपाल बाबु नाम का एक जमिदार रहते थे, उनके घर पर लल्लू नाम के एक करमचारी कई सालों से उनका सेवा कर रहा था, हर रोज सुबह लल्लू जमिदार को चाय पहुँचाया करता था, और उनके नहाने से पहले उनका हा ले लिजे न सर, अपना किस्मत आजमा लीजे न सर, सर दस लाग का लोटरी है, उसने कहा, अरे मेरी ऐसी किस्मत कहा, छोड़ दो, ये सुनकर, ऐसा कैसा सर, आप कैसे कह सकते हो, कि सो रुपय खर्चा करके आप टिकिट लोगे, फिर भी दस लाग का लोटरी आपको लगेगा सर, चलो ठीक है, फिर उसने लोटरी वाले से पचास रुपय दे के टिकिट खरी दी लिया, दूसरी दिन सुबह किसी और काम से लल्लो फिर से शेहर आया था, सर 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 मैं आपी को ढूंड रहा था सर, कल मैंने जो टिकिट आपको दिया ना, वो किसी और को बेचने वाला था गलती से आपको बिग्या, उस टिकिट से किसी का किस्पन नहीं खुलने वाला सर, आपको मैं एक फैंसी नंबर वाला टिकिट देता हूँ, वो टिकिट मुझे लोटा दीजिए सर, ये सुनकर, अब रहने भी दो, मैं किसी और काम से आया हूँ, फिर कभी मिलते हैं, अरे सर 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 सर, ऐसा मत बोलो ना सर, चाहो तो आपको मैं दस हजार देता हूँ, पर वो टिकिट मुझे लोटा दो सर, फ्लीज सर, अरे ये क्या, ये इतना हाथ पेर क्यों जोड रहा है भई, शायद ये लोटरी मुझे ही मिल गया है, फिर उसने कहा, देखो भई, मेरे साथ इतनी चाला की करने की कोशिश मत करो, मैं समझ गया हूँ कि लोटरी मुझे मिल गया है, तुम कितने हाथ पेर जोड़ लो टिकिट में नहीं देने वाला, वो टिकिट मेरा है, मेरा, अच्छा जाने दो ना साफ, मैं आपको पचास हजार दे देता हूँ, लोटरी के पैसे हम आध आधा बाट लेंगे, वो टिकिट दे दिजे ना सर, प्लीज सर, भाई तुप पांच लाग भी देगा ना, तब भी मैं टिकिट नहीं दूंगा, कहकर वो वहाँ से चला गया, फिर शाम को जब जमिंदार सब घर लोटे, उन्होंने देखा, उनके कुरसी पर लल्लू अपन हैलो, इज़ट, इज़ट दे के बाद कीजिए, अब मैं भी लगपती हूँ, दस लाग का लोटरी लगा है मुझे, तुमारे ही तरह मैं घर बनाऊंगा, कार खरी देऊंगा, और घर बर के नौकर चाकर रखूंगा, फिर पेर पेर रख्याराम की जिन्देगी काटूंगा उसने कहा, अरे ये क्या हो गया है तुझे, मैंने कौन सी कमी कर दी, और इधर किसी के वज़े से तु तंग है क्या, ये सुनकर, क्या कमी कर दी, मेरा तंखा 5,000 है, उसमें से हजार कट के हाथ में तो 4,000 ही देते हो ना, है की नहीं, बोलो बो, हाँ, तुझे बुरी आदतो की लथ है, कहीं तु सारे पैसे उड़ाना दे, इसलिए हर मैंने मैं 1,000 रुपे fix deposit करवाता हूँ, कल यही पैसे तरे बच्चों के काम आएंगे, मैंने पहले भी तुझे कहा था, जब तेरी मर्जी हो वो पैसे उठा लेना, मना किसने किया है, ये सब बाते रहने ही दो, च देखने को कहा, तो दुकांदार नंबर देखकर बोला, तुमारा नंबर 1011 है और जीतने वाला नंबर 1017, देखो भई, लोटरी तो तुम्हें नहीं मिला, उसने कहा, लल्लू तुरंत उस आदमी के पास पहुँचा जिसने उसे लोटरी बेचा था, क्यों भई, ये क्या नहीं, ऐसा किसी ने कहा, हाँ, गलती से मैंने एक नंबर को साथ नंबर की तरह पढ़ा था, मैं तो बज गया, अच्छा हुआ तुम्हें 50,000 नहीं दिया, क्या कर वो आदमी वहां से चला गया, लल्लू को समझ में ही नहीं आया वो क्या करे, टिकिट खरीदा पर लोटरी तो लगा नहीं, और नौकरी भी उसने गवा दी, फिर वो वापस जमिंदार के घर के तरफ निकल पड़ा, वहां जमिंदार साब अपने कुरसी पर बैट कर अख़बार पढ़ रहे थे, मालिक आप ठीक तो हो ना, उसे देखकर कहा, अरे लल्लू साब आए हैं, कैसे हैं आ अरे साहिब क्यों बोल रहे हो जमिंदार साहिब, मुझे लल्लू ही बुलाओ न, अरे लल्लू साहिब, ऐसे क्यों बोल रहे हो आप, आपका कार कहा है, अरे वो नौकर चाकर कहा गए, अच्छा मैं सोच रहा था मेरा घर बेज़ दूगा, शायद आप इसे खरिदना चाहे इसलिए दो दिन से आपके इंतिजार में किसी को बेचा नहीं, बेचरा लल्लू बहुत शर्मा गया, मालेक मरा हुआ सापके और कितने डंडे मारोगे, लोटरी तो मुझे मिला ही नहीं, वो लोटरी वाला, उसने तो गलत नंबर पड़ा था, और मुझे भ्रमित कर दिया क लोटरी मुझे ही मिला है, अरे मुझे तो पैर हिलाने को मरा कर रखा था, अरे कुर्सी पर बैठने को मना कर रखा था, मालिक आपको पैर हिलाने की क्या जरूरत है, मैं हूँ ना पैर हिलाने के लिए, दो दिन हुए मैंने खाना खाए, बाबा भूक लग रहा है, पूछन अच्छाई से काम करना पड़ता है